जब आये थे वो मेरी जिन्दगी में तो कहते थे प्यार बहुत करते हैं, आज पता नहीं क्या मजबूरिया हैं, आज वो हमें एग्नोर करते हैं, तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके प्यारे यूट्यूब चैनल लब एक्सप्रेस भाई नितेश में, मैं हू देख के एग्नोर करता है, तो आपको क्या करना चाहिए, उससे पहले मैं आप सभी से कह दूँ, अगर आपके पास भी है कोई प्राइवेट या परसनल सवाल, जो आप पब्लिक ली नहीं कूछ सकते हैं, तो आप दिये गए इस वाट्सप नमबर पे मैसेज करके अपनी अ जलल की, आपको इस बाग का पूरा यकीन दिलाने की कोशिश करता है, कि हम तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, हम तुमाई बिना नहीं रह सकते, और ये रिज्टे की सुरुआत में होता ही है, क्योंकि जब अटेश्मेंट बहुत ज़्यादा होती है, लगाओ बह बहुत मैसेज इस आते थे, मैसेज देखते ही साथ रिप्लाई आ जाता था, और घंटो बाते हुआ करती थी, क्योंकि रिष्टे की सुरुआत में आपके पास एक दूसरे से बात करने के लिए बहुत सारी बाते थी, आपको क्या पसंद है, आपको क्या नहीं पसंद है, आ क्या है, हम क्या कर सकते हैं एक दूसरे के लिए, समय कम पड़ जाता था बातों के लिए, लेकिन आज जब आप एक दूसरे को well enough जान चुके हैं, तो क्या चीज़े हैं कि आपको ignore किया जा रहा है और क्यों किया जा रहा है, देखिए कई बार सिच्वेशन में क्या होता है, कि इगनोर दो तरीके से किया जाता है, पहला, टेंप्रेरली इगनोर, टेंप्रेरली इगनोर क्या होता है, कि जब कोई व्यक्ति विशेस वाकई कहीं पे, जैन्यून तरीके से कहीं विजी है, कहीं पे भी कोई काम हो सकता है, कोई important meeting हो सकती है, family member बिमार हो सकता है, किसी function म में वो विजी हो सकता है, कुछ घर property के cases पे वो उल्जाव को हो सकता है, code catchery का मामला हो सकता है, बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं, जो temporary होती है, पर temporary अगर आपको इगनोर किया जा रहा है, तो आपको घबराना नहीं है, परशान नहीं होना है, एकदम से आपको panic नहीं होना है कॉल पे कॉल, मैसेज करके मुझसे अभी बात करो, अभी करना पड़ेगा, करनी चाहिए, क्यों नहीं कर रहा है, जवाब दो, unknown number, unknown ID, इधर ते try, उधर ते try, नहीं करना है आपको, हर एक इनसान करो, एक personal space होता है, एक personal space के साथ साथ, उसे कुछ personal time चाहिए होता है, कि वो उन चीजों को, उन matter को life में निक्टा सके, देखिए, याद रखिएगा हमेशा कि class permanent होता है, form temporary होता है, तो यह जो इस तरह का ignorance है, यह temporary ignorance है, जान भूज के नहीं किया जा रहा, आपको सताने के लिए नहीं किया जा रहा, और इसको आपको समझना होगा, कई लोग बहुत ज partner से, इस बात का proof मांगेंगे, कि तुम मुझे प्यार करते हो या नहीं, या तुम मुझे से प्यार कितना करते हो, इसका सबूत दो, या इसको साबित करो, रिष्टे ऐसे नहीं चलते, रिष्टों को चलाने के लिए, understanding बहुत ज़्यादा जिरूरी है, और लोग आज के समय में, यह technology, यह समय, यह science की दुनिया जितना तेजी से आगे बढ़ गई है, हम लोगों ने level of tolerance अपना उतना ही कम कर रखा है, हम तुरंत पैनिक हो जाते हैं, हम भढ़ बढ़ा जाते हैं, यह चीछ हम को तुरंत चाहिए, अभी चाहिए, तो यह temporary ignorance है, आप इस पे में हैं, कहीं परिशानी में हैं, तो कोसिस करिए आप उसकी परसानियों को बढ़ाने की बजाए, उसका साथ दे, सपोर्ट करें और कम बाग करें, यह तो हो गया temporary ignorance, अब आता है permanent ignorance, जो की किया जाता है, जान बूच के, आप कोई calls को देखके अंदेखा किया जाता है, आप मेंसेज करते हो, आपके मेंसेज को सीन करके रिपलाई नहीं किया जाता है, आपकी calls को कट कर दिया जाता है, और आप अगर कुछ कहो, तो आपको ब्लॉग भी कर दिया जाता है, फिर दो-चार दिन बाद आपको अन ब्लॉग करके, फिर उसका मन हुआ तो बात कर लिया, आ अब इसके क्या रीजन्स होते हैं? थर्ड पर्सन हो सकता है, हो सकता है उस व्यक्ति विसे इसका आप में इंट्रेश्ट ही खतम हो गया हो, हो सकता है वो आपके लिए serious ना हो, हो सकता है वो आपके साथ अब खुश ना हो, और हो सकता है कि वो आगे आने वाली life में, अब इन चीजों को continue नहीं करना चाहता, और हो सकता है कि वो आपको future में अपने साथ नहीं देखता है, यानि अपना future आपके साथ नहीं देखता है, तो ऐसी situation में क्या करना चाहिए? भाई देखें, जिन्देगी या relationship मजाग तो है नहीं, पहले आप आए, अपनाए, और सारी चीज़ें करने के बाद, सारी चीज़ें होने के बाद, अपनी आदत लगवाने के बाद, अब आप हमें एग्णोर कर रहा हो, यानि आप हम ऐसाथ गलती तो कर रहे हो ना, तो ऐसी situation से बचने के लिए आपको खुल मिला कि सिर्फ और सिर्फ एक काम करना है, कि आपको लड़ना जगड़ना नहीं है, लोग अर्गुमेंट करते हैं, लोग लड़ाई जगड़ा करने लगते हैं, परिशान होने लगते हैं, इधर उधर की बातों से कोई मतलब नहीं करने आवाला, कोई आपको पर्मानेंटल इग्नोर कर रहा है, तो आप सीधे तोर पे जाके उससे मिलिए, अगर मिलना पॉस्पल नहीं है, तो आप दूशे नमबर से एक कॉल लगाईए, और सीधा सा, आप केवल इतना कहिए, दो मिनिट बात करने हैं, अगर सामने वाला बात करने के लिए तैयार हो जाता है, देनों के, और अगर वो नहीं होता, उसे आपको ब्लॉक कर दिया, तो आप समझ जाइए, अब इस रिलेशनशिप में ज्यादा कुछ बचा नहीं है, तो आपको अगर इस तरह क्या इग्नोर किया जा रहा है, तो इस इग्नोरिंस से आपको सिर्फ और सिर्फ एक चीज बचा सकती है, वो है आप ख पड़ाना, उस पुराने मुबाइल को सोड़के बदलना पड़ा, आपको ऐसा इग्नोर इसलिए किया जाता है, कि जब किसी व्यक्ति विसेश ने आपके साथ रिलेशनशिप की शुरुआ की थी, तो आपकी भी कुछ क्वाल्टिया हुआ करती थी, और उस समय के हिसाब से वो चीज़े सही थी, लेकिन जब आप रिलेशनशिप में आए, तो आपने एक चीज मान ली, कि ये सामने वाला गत्ती विसे सिर्फ मेरा है, और अब इस पे सिर्फ मेरा दिखा रहा हुआ और ये मुझे कभी छोड़के नहीं जा सकता, या मुझसे अलग नहीं हो सकता, य और इसी अपग्रेड ना होने की वज़े से, आज आप पिछड़ गए, और आपकी जगे या तो किसी और ने लेए, ठीक वैसे ही, जैसे पहले पेजर आए, पेजर के बाद टेली फोन आए, टेली फोन के बाद वायरलेस पोन आए, वायरलेस पोन के बाद मुबाइल टेकन हो गया, और वो आज भी वैसे ही मैनुक्रेक्चर हो रहा, कोई अपग्रेडेशन नहीं, क्यों? क्योंकि भगवान ने जो चीज बनाई है, वो परफेक्ट है, और हम इंसानों ने जो चीज बनाई है, वो अपग्रेड होती रहती है, वो परफेक्ट नहीं है, तो आपको हम इसा अप्ग्रेड होना है. आपको अपने लुक्स पे काम करना है, आपको अपने बहबियर में काम करना है, आपको अपने अंदर वो निखार लाना है, जो समय के साथ लाना जरूरी था. और आपने over-available होके अपनी value खटा ली. इसलिए आपको इग्नोर किया जारा है. तो आ और जब तक आपको फरक पड़ेगा, तब तक सामने वाले को फरक निल पड़ेगा, इसको कहते हैं law of attraction, और demand और supply का rule अगर आपने पढ़ा हो, तो जब तक जिस चीज की demand बहुत ज़्यादा है, वो इसी लिए है, क्योंकि उसकी supply कम है, वो available ही नहीं इतना, और लोगों को चा पड़ेगा, और आप किसी को तभी attract कर पाएंगे, वो आपको तभी ignore नहीं करेगा, जब आप उसको ignore करेंगे, और आप जब उसको ignore करके, अपनी life में universe को thank करते हुए, positive powers, positive energy को thank you करते हुए, आगे बढ़ने लगेंगे, तभी वो चीज़े भागे भागे आपके पीछे आ पनाना पड़ेगा, कोई short trick नहीं, कोई shortcut नहीं, कुछ नहीं, आपको सीधे से एक काम करना है, वो है अपने ऊपर काम, अपनी hairstyle, अपने looks पे changes, और आपको अपने आपको upgrade करना है, क्योंकि जब आप उससे मिले थे, तो आप updated थे, वो आपको देखके, और देखी, जिसको आ कर रहा है, वो किसी और के साथ है, या मुझे छोड़ के चला गया है, अग्नूर कर रहा है, तो अब हम कैसे attract करेंगे, attract कर लेंगे, आप मुझे यकीन है, आप कर लेंगे, जो आपसे पहले attract हो चुका है, वो तो बहुत जल्दी आपसे attract हो जाएगा, बट जदूद है, आप चाहें ये वीडियो देखें, ये वीडियो देखें, आप चाहें ये वीडियो देखें, आप चाहें तो यहाँ से चैनल को सब्स्क्राइब कर लेजिए, मैं मिलूँगा आपसे अगए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय जय जय